Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने वाले हैं CHICKEN Bhuna, बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही सिंपल तरीके से। सबसे पहले हम मसाले रेडी कर लेंगे जिसका हमें पेस्ट बनाना है। फोर मीडियम साइज़ ऑनियन, डेढ़ इंच अदरक, बीस से पच्चीस पीस लहसुन की कलियाँ। अब हम पतीला गर्म कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे वन कप ऑयल। आप ऑयल कम और ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं फ्रेंड्स। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा, यहाँ पे मैंने दो प्याज मीडियम साइज़ के कट कर लिए थे, इसे हम फ्राई कर लेंगे। इसे मैंने स्लाइस कट किया है, इसे हम अच्छे से फ्राई होने देंगे। और ये देखिए हमारा प्याज जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। हमने जो प्याज और अदरक और लहसुन का पेस्ट रेडी किया है हम उसे इसमें डाल देंगे। इन मसालों को कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स। ये देखिए बिल्कुल शानदार तरीके से, बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी रेसिपी है, खाने में ज़बरदस्त है फ्रेंड्स। सारे इंग्रेडिएंट्स आपके घर में ही हैं। अब हम यहाँ पे दो चाय के चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे इसमें और तीन चाय के चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। ये देखिए, और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टू टीस्पून के करीब रेड चिली पाउडर, यानी कि लाल मिर्च का पाउडर। आपको जितना तीखा पसंद है फ्रेंड्स, आप उस हिसाब से इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दें। अब हम इसमें हाफ टी स्पून गोल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमारे सूखे मसाले हो गए। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हम सॉल्ट ऐड कर रहे हैं वन टेबल स्पून के करीब। आपको जितना नमकीन पसंद है आप उस हिसाब से सॉल्ट ऐड करें। चिकन हमारा वन के जी है तो सॉल्ट उस हिसाब से आप ऐड करें जितना आप सॉल्टी खाते हैं। तो इन सारे मसालों को हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इसे हम तकरीबन उस वक्त तक भूनेंगे जब तक कि इन मसालों से तेल ना निकल आए। तेल निकल आने से ही हम समझ जाएंगे कि हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, मसालों के ऊपर पूरा तेल आ गया है, यानी कि हमारे मसाले जो हैं वो अब बिल्कुल रेडी हैं। और फ्लेम मैंने मीडियम रखा है, मीडियम टू हाई हमें फ्लेम रखना है और मसालों को चलाते रहना है वरना वो तले पे लग जाएंगे। तो मसाला हमारा हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। मैंने यहाँ पे वन के जी चिकन यूज़ किया है और अगर आप इससे ज़्यादा चिकन रेडी कर रहे हैं तो मसाले आप डबल कर लें। तो सारे चिकन के पीसेस हम इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे।
ये देसी चिकन है फ्रेंड्स, इसीलिए इसका स्किन चिकन पे है, यानी कि मीट पे इसका स्किन है। और बहुत ही डिलीशियस लगता है फ्रेंड्स ये खाने में। आप बहुत ही सिंपल तरीका है इसे बनाने का, आप जब चाहें इसे ट्राई कर सकते हैं। और इसे पुलाव, पराठा, किसी चीज़ के भी साथ, दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही मज़े की लगती है खाने में। मसालों के साथ अच्छे से चिकन को मिक्स कर लेंगे हम। और हम अब फ्लेम को लो करके इसे ढक्कन लगा करके कुछ देर तक पकाएंगे और बीच-बीच में इसे चलाते रहना है फ्रेंड्स, ताकि तले पे ये लगे नहीं। तो अच्छे से हमने मिला दिया है और अब हम ढक्कन लगा देंगे और हमने फ्लेम को बिल्कुल लो रखा है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जब ढक्कन खोला तो ये मसाले जो हैं अब तेल छोड़ने लगे हैं, यानी कि मसाले हमारे चिकन के साथ भी अच्छे से भुन चुके हैं। चिकन भी हमारा अच्छे से मसालों में रेडी हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट रेडी हुआ। लेकिन चिकन अभी पूरा कुक नहीं हुआ। ये देसी चिकन है, इसे गलने में थोड़ा टाइम लगता है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि हमारा जो चिकन है वो अच्छे से प्रॉपर कुक हो जाए। देखिए कितना शानदार लग रहा है, तेल पूरा ऊपर ऊपर आ चुका है, यानी हमारे चिकन और मसाले दोनों ही अच्छे से रेडी हैं। इस मोमेंट पे हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर ताकि इसमें अच्छी शानदार खुशबू आए। और अब हम इसमें डाल रहे हैं दो कप के करीब पानी। आपको जितना पानी ऐड करना है या ग्रेवी रखना है उस हिसाब से आप पानी ऐड कर लें फ्रेंड्स, ताकि आपका चिकन जब कुक हो जाए तो आपकी ग्रेवी रहे। और ये देखिए अब बीच-बीच में हम इसे चला देंगे ताकि तले पे ये लगे नहीं। और फ्लेम को हमने मीडियम टू लो रखना है, क्योंकि अभी चिकन हमारा गलेगा तो फ्लेम हाई नहीं रखना है, मीडियम टू लो रखना है। एक एक बार बीच में हम इस तरीके से चला देंगे।
तो फ्रेंड्स, अब एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा जो चिकन है वो प्रॉपर अच्छे से कुक हो गया है या नहीं। ये देखिए हमने टूथपिक ऐड किया, ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुका है, तो हमारा चिकन तैयार है। तो चलिए करते हैं इसकी प्लेटिंग। ये देखिए शानदार डिलीशियस लाजवाब
CHICKEN Bhuna तैयार है। बहुत ही शानदार लग रहा है, खाने में उतना ही डिलीशियस है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.